हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं पीएचपी बेसिक। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे थे कि P H core PHP में एपीआई हम कैसे लिख सकते हैं और बिल्कुल बेसिक। यहाँ पर हमने कनेक्शन बनाया हुआ है पीडीओ का यूज करके डेटाबेस के साथ, और यहाँ हमारे पास एक डेटाबेस है PHP API, और यहाँ पर हमने एक कनेक्शन बनाया है, पीडीओ का यूज कर रहे हैं हम यहाँ पर कनेक्शन बनाने के लिए, और इस फाइल को हम इंक्लूड कराएंगे index dot, dot P H P में। तो यहाँ पर कोई भी कंडीशन यूज नहीं कर रहे हैं, ना ही वैलिडेशन यूज कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर एक डेटाबेस यहाँ पर है हमारा, ठीक है, PHP API नाम का डेटाबेस, और यहाँ पर एक यूजर्स नाम की टेबल है जिसमें कुछ रिकॉर्ड्स हमारे एंटर्ड हैं। तो यहाँ पर हमने इंक्लूड कर दिया D B dot P H P file को, और मेथड जो हमारा आ रहा है हम उसको पहले हम स्विच स्टेटमेंट का यूज कर रहे हैं। अगर वो मेथड हमारा गेट होगा तो गेट वाला केस, अगर पोस्ट होगा तो पोस्ट जो हमने केस वो वाला केस एग्जीक्यूट होगा। और लास्ट वीडियो में आपने देखा था हमने पुट का यूज किया था, अगर मेथड पुट है तो पुट वाला केस हमारा एग्जीक्यूट होगा। इस पे बाद हम बनाते हैं डिलीट के लिए, तो एक केस हम यहाँ लिख लेते हैं। तो ये सिंपल मतलब एपीआई तो हम बाद में बनाना सीखेंगे ठीक तरीके से, ये सिंपल एक, एक, एक बेसिक जानकारी है कि जैसे आप अभी पीएचपी सीख रहे हैं तो उसके लिए एक एपीआई कैसे लिखते हैं वो मैं आपको यहाँ पर आ, बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ना ही वैलिडेशन ना ही कुछ कंडीशन वगैरह, सिंपल, ठीक है। तो एक बेसिक आइडिया है। तो यहाँ पर हम ले, ले लेते हैं केस डिलीट। अगर जो रिक्वेस्ट मतलब जो पोस्टमैन जो हम यूज कर रहे हैं वहाँ से अगर रिक्वेस्ट हमारी आएगी, मेथड हम यूज कर रहे होंगे डिलीट, यानी कि मेथड हम डिलीट यूज करेंगे तो यहाँ पर वो जो कोड लिखेंगे वो एग्जीक्यूट हो जाए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने गेट एपीआई भी हम देख चुके हैं और ठीक है, तो मैं यहाँ कर लेता हूँ डिलीट, मेथड ले लेता हूँ डिलीट। तो यहाँ देखिए वो प्रिंट हो रहा है ठीक से, ठीक है, यानी कि हम इस यहाँ पर डिलीट वाला जो केस है यहाँ पर इस ब्लॉक में आ चुके हैं, ठीक है। एक वेरिएबल ले लेते हैं डॉलर डेटा। अगर हमारे जो रिक्वेस्ट आ रही है और उसके साथ जो आप डेटा भी आ रहा है हमारे पास कुछ, तो मान लीजिए वो डेटा अगर जो रिक्वेस्ट है आपकी वो जेसन में है या फिर जेसन फॉर्मेट में है या फिर एक्सएमएल में, तो उसके लिए हम ये स्टेटमेंट लिख देते हैं, ठीक है, फाइल गेट कंटेंट्स, और इसको हम डिकोड कर लेंगे जेसन अंडरस्कोर डिकोड। अगर मैं फॉल्स लिख देता हूँ आगे तो इसका क्या मतलब होगा अभी देख लेते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर I D dollar I D equal to dollar, चलिए मैं इसको पहले सेंड पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ से मैं ओके यहाँ ले लेता हूँ आईडी, तो देखिए यहाँ पर भी एरर शो कर रहा है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर डेटा आईडी और इसको आना चाहिए था डिलीट पे अगर हम जाएंगे तो हमें यहाँ क्लिक करना होगा बॉडी पर, और यहाँ पर मैं रो पर सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से आईडी पर क्लिक करता हूँ इलेवन, ठीक है, ये हमारे पास मिल गई आईडी। अगर मैं ट्रू लेता हूँ तो अभी जो हमारा ऑब्जेक्ट मिला वो एक मिला था ऑब्जेक्ट के फॉर्म में मिल रहा है हमें, ठीक है, यूज कर सकते हैं। अब यहाँ अगर ट्रू करूँगा तो यहाँ पर एक एरे हमें मिल रही होगी, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप की का यूज कर सकते हैं। तो कैसे, अब देखिए यहाँ पर मेरे पास पीडीओ का कनेक्शन आ रहा है, तो यहाँ पर इंक्लूड करें D B dot P H P, तो यहाँ से हमें मिला है पीडीओ का कनेक्शन। तो हम पीडीओ का एक ऑब्जेक्ट हमें मिल जाते हैं और Delete Operation लिख देता हूँ मैं ऊपर, थोड़ा मीनिंगफुल रहेगा। तो यहाँ पर मैंने अभी जैसे बताया था आपको, नीचे यूज कर देते ट्रू और फॉल्स, ठीक है। अगर आपको इस तरह यूज करना है कि एरे की फॉर्म में तो आप ट्रू लिखेंगे, अदरवाइज ऑब्जेक्ट के हिसाब से चलना है तो फॉल्स लिख देंगे। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, अब यूज कर लेता हूँ पीडीओ का। तो मैं स्टेटमेंट लिखता हूँ यहाँ पर, statement dollar statement is equal to PDO और प्रिपेयर का मैं यूज करूँगा प्रिपेयर का, और यहाँ पर हम लिखेंगे डिलीट। क्या था क्वेरी हम कैसे लिखते थे, delete users where dollar I D equal to place holder, place holder का यूज करेंगे। यहाँ पर हमें मिल जाता है एक एग्जीक्यूट एक्शन मेथड, तो मैं यहाँ पर पास करा लेता हूँ डॉलर I D. Refresh कराएंगे तो अभी एक मिस्टेक हो सकती है यहाँ पर, मैं फिर से लिख देता हूँ। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम है क्योंकि यहाँ पर हमने जो लिखा है प्रिपेयर स्टेटमेंट है, यहाँ पर हमारी गलती हो सकती है, कोई मिस्टेक हो सकती है। तो मैं फिर से क्लिक करता हूँ तो अभी भी वही एरर है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर ये भी ठीक है, एग्जीक्यूट ओके आईडी यहाँ पर ही हमें पास करनी होगी, ये भी बिल्कुल ठीक है। और JSON decode file get content okay, यहाँ पर मिस्टेक हमारी, यहाँ पर डिलीट फ्रॉम आना था, डिलीट फ्रॉम यूजर्स। अब मैंने सेंड पर क्लिक किया तो देखिए हमारी आईडी जो है वो डिलीट हो जाएगी। रिफ्रेश किया, रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ से रिकॉर्ड हट जाएगा लास्ट वाला, ठीक है, ये रहा। लेकिन यहाँ नीचे कोई मैसेज नहीं आया तो वो हम देख लेते हैं। तो जेसन एनकोड हम लिख देते हैं। तो यहाँ हम बिल्कुल कोई भी कंडीशन यूज नहीं कर रहे हैं, ना ही कुछ हम यहाँ पर वैलिडेशन का, मतलब कुछ नहीं, एक सिंपल एक आइडिया ले रहे हैं बेसिक, ठीक है। तो इसकी अगर इतना समझ जाए, समझ जाएंगे आप तो आगे हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे एक एपीआई क्रिएट करके सिस्टमेटिक। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और इस तरह के वीडियोस में बनाता रहता हूँ। और यहाँ मैंने लिख दिया है मैसेज एक शो हो जाएगा यूजर, ठीक है, डिलीटेड सक्सेसफुली, कुछ ऐसा मैसेज लिख सकते हैं। ये कंप्लीट हुआ। और जो डिफ़ॉल्ट वाला है वो डिफ़ॉल्ट में हमने लिख ही दिया यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर सेंड पर क्लिक करता हूँ तो एक एरर शो हो रही है यहाँ पर, और वो क्या है कि हमने सेमी कॉलन यहाँ पर नहीं लगाया था। फिर सेंड क्लिक करते हैं तो देखिए यूजर डिलीटेड होने का मैसेज मेरे पास यहाँ पर मिल चुका है। तो आप देखेंगे यहाँ पर इलेवंथ नंबर का जो रिकॉर्ड था वो डिलीटेड है, मतलब कि डिलीट हो गया। मैं इसको यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ सेकंड ऑप्शन में, और यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद मैं आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ, टेन नंबर दे देता हूँ आईडी को, सेंड करता हूँ तो एक मिस्टेक। अब ऐसा क्यों हुआ, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था, यहाँ पर मुझे हटाना पड़ेगा इसको, यहाँ पर डेटा लिखना पड़ेगा, जो भी डेटा आएगा वो इसमें आएगा वेरिएबल में डॉलर डेटा, और यहाँ से मुझे पार्ट्स एस टी आर करना पड़ेगा। तो फिर से मैं एक बार रिवीजन करा रहा हूँ, अगर इसका यूज करेंगे तो इस तरह से होगा। मैंने क्लिक करूँगा यहाँ पर तो देखिए सक्सेसफुली डिलीटेड हो गया, तो इस तरह लिखेंगे। तो मैं कुछ ये चीज़ बेसिक बता रहा हूँ आपको, ठीक है। डिलीट हो गया रिकॉर्ड, ओके। अब यहाँ से मैं यहाँ से मैं हटा देता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ मैं डॉलर डेटा और जेसन डिकोड कर लेते हैं, इसको भी हटा देता हूँ। तो मैं एक नॉर्मल लिखता हूँ वैसे ही, चलिए मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, मतलब दिखा देता हूँ आपको, ऐसा हम करेंगे नहीं वैसे। डॉलर डेटा और ये आईडी लिखा मैंने, यानी इसको मुझे कहाँ लिखना होगा, तो मैं पॉसिबिलिटीज़ दिखाता हूँ क्या क्या हम कर सकते हैं, जिससे आपको आइडिया हो जाए, एक बेसिक आइडिया, ठीक है। तो मैं नहीं लिखा और यहाँ पर मैंने, मुझे आईडी यहाँ पर मिल रही थी, यहाँ मैंने लिखा नाइन और क्लिक किया तो एक मिस्टेक आ रही। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मुझे रो टाइप में दे देता हूँ नाइन, फिर देखते हैं अभी भी नहीं हुआ। इसके बाद मैसेज ठीक आ गया, लेकिन एक एरर शो कर रहा है, ठीक है। अभी क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर मैं, अच्छा मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ या ओके यहाँ पर दूंगा मैं इसको, ठीक है, आईडी, ठीक है। यहाँ लिखा मैंने एज अ पैरामीटर, तो ये यहाँ पर डिलीटेड हो गया, ठीक है, कोई भी एरर शो नहीं कर रहा है। तो ये एक सिंपल सा था, मैंने और भी चीज़ें मैंने बता दी हैं, तो सिस्टमेटिक तो हम बाद में सीखेंगे, अभी एक बेसिक आइडिया था। तो दोस्तों thank you very much, have a nice day. इतना कीमती जो टाइम आपने निकाला इस वीडियो के लिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर।